युवराज के पिता yograj singh ने बड़ा बयान दिया है mahendra singh dhoni को लेकर और उन्होंने क्या कुछ कहा है हमने आपको अपने कार्यक्रम के जरिए बताया है। और एक बार फिर से बता देते हैं कि उन्होंने कहा कि धोनी जैसी गंदगी नहीं रहती है यहाँ पर ज़्यादा दिनों तक। हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी मौजूद है अमन जी, बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। अमन जी, जिस तरीके के बयान इस वक्त सामने आए हैं yuvraj singh के पिता का, योगराज ने धोनी को लेकर यह बड़ा बयान दिया है, इसको कैसे देखते हैं आप?
बिल्कुल। जी, बिल्कुल, बहुत ही शर्मनाक बयान है मैं कहूँगा, क्योंकि mahendra singh dhoni अ, को जिनको आईसीसी सलाम करती है, जिनको सारा समूचा दुनिया सलाम करती है और उनके लिए इस तरह के शब्दों का प्रयोग करना मेरे ख़्याल से बहुत अनुचित है। कम से कम आपको ये देखना पड़ेगा कि किस प्लेयर के बारे में बात करें, किस खिलाड़ी के तौर पे हम अब ओ क-, क-, को हम ये भाषा का प्रयोग करें कि वो गंदगी हैं, वो हमेशा नहीं रहेंगे।
हम्म।
ज़ाहिर बात है हमेशा तो वो भी नहीं रहे, वो भी, अ, 6 वनडे एक टेस्ट मैच खेलकर बाहर हो गए और तो <coughs> हमेशा कोई चीज़ रहती नहीं है शशि, लेकिन जिस तरह की भाषा का वो प्रयोग कर रहे हैं, जिस तरह की भाषा अब वो इस्तेमाल कर रहे हैं, मेरे ख्याल से धोनी जैसे खिलाड़ी के लिए कम से कम ये ना करें तो बेहतर है।
जी। हम्म।
मुझे याद आता है कि 2011 से पहले जब, अ, yuvraj singh का फॉर्म उतना अच्छा नहीं था तो यही mahendra singh dhoni से उनके लिए खड़े थे, उनको टीम में लाने के लिए चयनकर्ताओं से, अ, वो लगातार जद्दोजहद कर रहे थे।
जी।
तो मेरे ख्याल में कि धोनी को इतना इस तरह से क्रिटिसाइज़ करना और इस तरह के शब्दों का प्रयोग करना, ये बस ज़ाहिर बताता है कि कोई, अ, ज़रूर पर्सनल खुन्नस है जो वो इस तरह निकालना चाहते हैं, और वो भी ऐसे वक्त में जब वर्ल्ड कप चल रहा है।
हम्म।
मेरे ख्याल में ऐसे समय में तो जी।
बिल्कुल, एक तो वर्ल्ड कप चल रहा है और कुछ दिन पहले उनका बर्थडे भी सेलिब्रेट किया गया है और उस वक्त में इतना बड़ा बयान।
जी, बिल्कुल। अभी 3 दिन पहले ही की बात है जब बर्थडे सेलिब्रेट किया धोनी ने, 7 तारीख को बर्थडे उनका होता है और आज जबकि न्यूजीलैंड से एक बार फिर इंडियन टीम मैदान पर भिड़ने की कोशिश कर रही है, एंड उससे एंड उससे, अ, थोड़ा देर पहले इस तरह का बयान आना जाहिर बात है कि निराशा में ज़रूर डुबोता है, फैंस को भी डुबोता है, तमाम जो क्रिकेट के जानकार उनको भी डुब-, डुबोता है, क्योंकि खुद युवराज, अ, क्रिकेटर रह चुके हैं, एक टेस्ट उन्होंने खेला है, 5-6 वनडे उन्होंने खेले हैं, उनके मुँह से इस तरह की भाषा का निकलना कि गंदगी <coughs> गंदगी है, हमेशा तक नहीं रहेंगे, हमेशा तक वो टीम में, अ, का साथ उनको नहीं मिलेगा, जाहिर बात है जो आया है वो जाएगा ही, इसमें इतना, अ, उतावला होने की, इस तरह उसमें इतना हाँ भावुक होने की, और प्लस कि भावुक भी अगर आप हो भी रहे हैं तो भाषा का इस्तेमाल कैसा कर रहे हैं कि गंदगी, धोनी जैसी गंदगी, मतलब किस तरह की आप ये अनाप शनाप और अनगर, अ, अनर्गल बातें कर रहे हैं, जो मेरे ख्याल से आप जैसे कद के नेता को या आप जैसे कद के खिलाड़ी को या, अ, जो भी वो फिल्म इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं उनको शोभा नहीं देता, और जाहिर बात है इस पर ज़रूर उनको अफसोस करना चाहिए।
जी। हम्म। जी। जी। या फिर भावुक होने की क्या ज़रूरत है? जी। जी। बिल्कुल, अफ़सोस अ, करना चाहिए क्योंकि धोनी के बारे में कभी भी yuvraj singh के मुंह से इस तरीके की बातें नहीं निकली है और ना ही उन्होंने कभी कुछ कहा था।
जी बिल्कुल।
yuvraj singh एक बहुत ही अच्छे खिलाड़ी थे और उन्होंने कई बार मैन ऑफ the match का खिताब भी जीता है और उन्होंने उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा किया जो लोग की उनके साथ टीम में खेल रहे थे।
देखिए बिल्कुल जाहिर बात है, एक बात पिता उनकी और भी कह रहे थे कि, अ, yuvraj singh बहुत टैलेंटेड थे, उनको पहले कप्तान बनाना जा-, बनाया जाना चाहिए था धोनी से कि धोनी उनके बाद खेलना है।
अमन।
तो ये सब ज़ाहिर बातें सब चयनकर्ताओं के ऊपर सवाल उठता है। आप महेंद्र सिंह धोनी से ये सब खुन्नस क्यों निकालें? दो कप्तान चयनकर्ताओं ने उनको मौका दिया, टीम मैनेजमेंट उनको मौका दिया, तमाम जो bcci के लोग हैं उन्होंने उनको मौका दिया कप्तानी के लिए, वो आगे बढ़े।
हम्म।
तो इसमें इस बात को कहना कि yuvraj singh को मौका दिया जाना चाहिए था, धोनी उस लायक नहीं थे, काबिल नहीं थे, मेरे ख्याल से ज़्यादा ज़्यादा ज़्यादती है कि उसकी उनकी कप्तानी में आप देखेंगे दो बड़े टूर्नामेंट इंडियन टीम ने जीते।
जी।
हालांकि <coughs> दोनों में ही प्रदर्शन yuvraj singh का बहुत बेहतर रहा है, लेकिन देखिए एक अच्छा कप्तान हमेशा प्रदर्शन निकलवाता है और धोनी ने वो हमेशा किया है।
जी।
क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ कि 2010-11 के बीच में yuvraj singh का उतना फॉर्म बेहतर नहीं था, उनके तमाम उनके फॉर्म को लेकर बात होती थी, टीम में उनके चयन को लेकर भी सवाल उठ रहे थे, उनको क्यों चुना गया है।
जी।
तो जाहिर बात है उस समय धोनी ही उनके लिए खड़े हुए थे। तो ये इस तरह की भाषा का प्रयोग करना और फिर अनुचित शब्द जो मेरे ख्याल में क्रिकेट की लैंग्वेज नहीं है, मेरे ख्याल में एक अच्छे इंसान के लिए इस तरह की लैंग्वेज नहीं है। अगर आप आईपीएल की बात करें तो धोनी ने लगातार शिखर को चूमा है, वहीं अगर बात करें yuvraj singh की तो लगातार वो असफल ही मैं कहूँगा रहे हैं।
जी।
चौदह करोड़ में उनको पहली बार खरीदा गया तो उसके बाद देखिए कहाँ वो एक करोड़ पे आकर रुक गए। तो ये एक ऐसी चीज़ें हैं जो आपका टैलेंट का कोई वो नहीं है, आप मुकाबला नहीं है, और जो टीम बेहतर करती है वो आगे बढ़ती है।
जी बिल्कुल।
इसमें आपस में इस तरह की खुन्नस निकालना, आपस में इस तरह के शब्दों का प्रयोग करना मेरे ख्याल से ज़्यादती है।
बिल्कुल। हो सकता है अमन जी की अभी-अभी अंबाती रायडू ने भी संन्यास लिया है और उन्हें अपने बेटे के संन्यास से बड़ा दुख हुआ हो, इसलिए आहत होकर उन्हें उस उन तमाम चीजों की याद आ गई होगी और उन्होंने इस तरीके के बयान दे दिए।
बिल्कुल। देखिए, मुझे लग रहा है कि कप्तान तो विराट कोहली हैं। विराट कोहली को तय करना है कौन टीम में खेलेगा, कौन टीम में नहीं खेलेगा। ठीक है, महेंद्र सिंह धोनी के ऊपर फोड़ना मेरे ख्याल से ये बहुत गलत चीज़ है, क्योंकि टीम मैनेजमेंट जो चाहता है, टीम के जो चयन करता है वो चाहते हैं वही खेलता है, कप्तान जो चाहता है वही खेलता है।
जी।
महेंद्र सिंह धोनी का इसमें सीन कोई है ही नहीं, क्योंकि अगर वो कप्तान होते तो एक बार के लिए आप कह भी सकते थे कि धोनी जिम्मेदार है। लेकिन मेरे ख्याल में धोनी का नाम घसीटना एक ऐसा है कि चाहे कहीं कुछ हो रहा हो, आप ठीक रहा सीधा महेंद्र सिंह धोनी के ऊपर फोड़ दीजिए, तो ये ज़्यादती है, ये नहीं होना चाहिए। देखिए आप जो है अवंती रायडू कुछ नहीं बोल रहे हैं इसके लिए, तो आप कौन होते हैं इस तरह की भाषा का प्रयोग करने वाले कि आपको ज़्यादा खेलना चाहिए था, आपको और खेलना चाहिए था, आपको डोमेस्टिक में क्रिकेट में और ज़्यादा क्रिकेट खेलना चाहिए था ताकि आपको योग आपको जो है उसका लाभ मिलता और आप टीम में वापसी करते, लेकिन आपने जल्दबाजी कर दी क्योंकि धोनी जैसी गंदगी हमेशा टीम में रहने वाली नहीं है।
बिल्कुल।
तो ये बहुत गलत सवाल है। अगर आप अभी आप देखेंगे तो तीन तीन विकेट कीपर के साथ में team india खेल रही है, चाहे दिनेश कार्तिक की आप बात करिए, ऋषभ पंत की आप बात कीजिए, महेंद्र सिंह धोनी है वहाँ पर खड़े हुए, के एल राहुल भी इवन विकेट कीपिंग कर लेते हैं।
हम्म।
तो ये चार पांच विकेट कीपर तो ऑलरेडी टीम में है। ऐसे में अवंती रायडू का मेरे ख्याल से यही सोच के चयनकर्ता नहीं रखा होगा टीम में, क्योंकि विकेट कीपर तो आपके पास पर्याप्त है ही।
जी।
तो जाहिर बात है कि अगर चलिए आप कोई बात रख भी रहे हैं, चलिए अवंती रायडू के पक्ष में आपने कोई बात रखी भी, उनको आ, उनके जाने का दुख आपको हुआ है, जाहिर बात है समूचे देश को दुख हुआ है, क्रिकेट के जितने भी फैंस उनको भी दुख हुआ है कि अवंती रायडू ने महज तैंतीस साल की उम्र में संन्यास लिया।
जी।
जाहिर बात है सबको दुख है, लेकिन दुख को कारण प्रकट करने का तरीका क्या होना चाहिए ये बहुत ज़रूरी है जाना।
जी।
लेकिन इस तरह के शब्दों का मेरे ख्याल में कोई भी स्थान नहीं है और क्रिकेट में तो बिल्कुल भी नहीं है। yuvraj singh ने इस तरह की भाषा का प्रयोग कर कहीं ना कहीं मर्यादा को भी तोड़ा है।
तो yuvraj singh के पिता ने जिस तरीके से भाषा शैली का इस्तेमाल किया है कि इस तरीके की गंदगी ज़्यादा दिन तक टिकने वाली नहीं है, इस पर अब कई तरीके के बयान भी आने शुरू हो गए हैं।
जी।
yuvraj singh को लेकर हमने एक कार्यक्रम भी बनाया अमन, और उस पर भी दर्शकों के बहुत सारे कमेंट्स आए।
जी। देखिए
दर्शकों का कहना है कि धोनी कहीं ना कहीं टीम में इस तरीके की राजनीति ज़रूर कर रहे थे, तो क्या वाकई में धोनी जिम्मेवार हैं? क्या धोनी को आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए 2011 का जब वर्ल्ड कप जीता था तो yuvraj singh के गले हुए लग, गले लगी हुई तस्वीर मुझे अभी भी याद आती है कि yuvraj singh धोनी से मिलकर रो पड़े थे और बहुत अब ये अनोखा मोमेंट है जो हमेशा याद रखेंगे मेरे ख्याल से वो। ऐसे में सिर्फ ये कह देना कि धोनी जिम्मेदार हैं, अगर धोनी उनकी असफलता के जिम्मेदार हैं, तो धोनी सफलता के भी जिम्मेदार धोनी ही है, क्योंकि वही लड़कर उनको टीम में रखे थे 2011 की अगर बात करें तो जाहिर बात है।
हम्म।
ऐसे में सिर्फ ये बात कह देना कि धोनी जिम्मेदार हैं उनकी असफलता के, धोनी की वजह से वो टीम में नहीं रह पाए, ये बहुत मेरे ख्याल से अनुचित बात है। और yuvraj singh जैसे बड़े कद के इंसान को तो कम से कम ये बात नहीं बोलनी चाहिए। वो खुद क्रिकेट का हिस्सा रहे हैं, वो खुद तमाम चीज़ों को जानकार रहे हैं।
जी।
ऐसे में सिर्फ धोनी का नाम लेना, धोनी को टारगेट करना मेरे ख्याल में ज़ाती दुश्मनी जैसा नजर आ रहा है और इस तरह के शब्दों से उनको बचना चाहिए।
जी, 10 जून को yuvraj singh ने इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कहा था और उसके बाद से कई तरीके के सवाल और जवाबों का सिलसिला लगातार जारी है। और इसी बीच एक बार फिर से युवराज, जो कि उनके पिता हैं, उन्होंने बड़ा बयान दिया है mahendra singh dhoni को लेकर। mahendra singh dhoni एक बेहतर खिलाड़ी हैं, ये हमें कहने की ज़रूरत नहीं है, वो तो उनके खेल और प्रदर्शन से नजर आता है। mahendra singh dhoni को लेकर कुछ और लोगों ने भी इस तरीके के बयान दिए थे और जो गुस्सा नजर आया अंबाती रायडू का।
देखिए, बिल्कुल अ, शशि, अगर मुझे सचिन का बयान याद आता है, सचिन कहते हैं कि भाई मैं जितने कप्तानों के साथ में खेला हूँ उसमें धोनी का नाम सर्वश्रेष्ठ है।
हम्म।
अ, सचिन जैसा कद का खिलाड़ी, सचिन जैसा महान बल्लेबाज, वो कहते हैं कि धोनी की कप्तानी में खेलकर उन्हें गर्व महसूस होता है। धोनी ने 2 वर्ल्ड कप team india को दिलाए हैं, टेस्ट में नंबर 1 टीम को किया, वनडे में किया, यानी कि तमाम सारी उपलब्धियां धोनी के नाम पर दर्ज हैं। और ये मैं नहीं कहना चाहता हूँ कि ये खिलाड़ियों के बिना हुआ है, खिलाड़ियों के साथ ही हुआ है।
हम्म।
ऐसे में yuvraj singh का स्थान कोई कम नहीं है, बहुत बड़ा उनका योगदान है। लेकिन ये कह देना कि yuvraj singh को निकालने में धोनी का हाथ है, yuvraj singh की, अ, ब-, जो है धोनी की वजह से बाहर हुए टीम से, मेरे ख्याल से ज़्यादती है। और देखिए, अ, जब छः छक्के उन्होंने 2007 में लगाए थे, उसमें धोनी साथ में क्रीज पर खड़े थे उनके, और 2011 का वर्ल्ड कप था वहाँ पर धोनी उसके साथ मौजूद थे।
हम्म।
तो ये एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी, अच्छी बॉन्डिंग थी और उस क्रिकेट सम-, लंबे समय तक दोनों ने साथ खेला है। तो जाहिर बात है इस तरह की बातें करके आप कहीं ना कहीं आपस में उनका जो, अ, तालमेल उसको भी बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
जी, और जो रिश्ते पहले से बेहतर हैं, हो सकता है इस तरह के बयानों से रिश्तों में थोड़ी सी खटास तो जरूर आ जाएगी।
जी जी। बेशक आएगी खटास। हालांकि yuvraj singh ने इससे पहले भी एक वाकया हुआ था, उसमें yuvraj singh ने आकर बोला ज़रूर था सामने आकर कि मुझे धोनी से कोई गिला शिकवा नहीं है और मैं धो-, धोनी पह-, पहले की तरह आज भी दोस्त हैं और तमाम सारी बातें उन्होंने कही थी।
हम्म। जी।
लेकिन हाँ, जिस तरह से अब शब्दों का प्रयोग किया, मेरे ख्याल से इस तरह के शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए, इस तरह के शब्दों से बचना चाहिए yuvraj singh को, क्योंकि धोनी जिसके बारे में वो कमेंट कर रहे हैं उनके लाखों करोड़ों में फॉलोअर्स हैं, लाखों करोड़ों उनके चाहने वाले लोग हैं, दुनिया भर में उनके फ़ैन हैं, और ऐसे खिलाड़ी को आप इस तरह के शब्दों का प्रयोग करेंगे तो मेरे ख्याल में ये बहुत गलत होगा क्रिकेट के लिए भी, हमारे इंडियन क्रिकेट के लिए, साथ में ऐसे खिलाड़ी के लिए जिसको सर्वकालिक इस समय जो महान खिलाड़ियों का दर्जा दिया जाता है, उस खिलाड़ी के लिए भी अन्याय की बात हो जाएगी।
हम्म। जी।
भाई आप कम से कम सोचिए समझिए तब बोलिए। और ये ज़रूरी है, किसी ने कहा भी है कि जो ज़ुबान से लगी हुई चोट जो है वो जल्दी भरती नहीं है, क्योंकि आप आप अगर ऐसी बात बोल रहे हैं तो ये लंबे समय तक रहेगी, इतिहास में दर्ज हो जाएगी और आपसे तो कम से कम ऐसी उम्मीद नहीं है।
हम्म। बिल्कुल, और कहते हैं कि ज़ुबान से हमेशा तोल कर ही शब्द बोलने चाहिए, क्योंकि शब्दों को फिर वापस नहीं लिया जा सकता।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो फिर इस तरीके से क्रिकेट के दो महान खिलाड़ियों की जब बात हो रही है, जो बड़े खिलाड़ी हैं अभी भी धोनी और युवराज ने संन्यास ले लिया है, युवराज का कोई ऐसा वाक्य हमारे दर्शकों को थोड़े से शब्दों में बताइए कि जब धोनी और युवराज साथ साथ खेले और उन्होंने बेहतर किया और कभी तारीफ की हो।
देखिए, बिल्कुल 2007 और 11 के दो वर्ल्ड कप हमारे सामने हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की आप बात करें, आप 50 ओवर के वर्ल्ड कप की बात करें 2011 में, दोनों में ही ताबड़तोड़ तरीके से दोनों की जो ब, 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 अंदाज था, दोनों का जो तालमेल था वो नजर आता था क्रिकेट ग्राउंड पर जब दोनों बैटिंग करते थे।
जी। हम्म। जी।
तो जाहिर बात है कि दोनों की अंडरस्टैंडिंग बहुत कमाल की थी। विकेट उन्होंने निकाले yuvraj singh ने। लेकिन देखिए वही होता है कि एक चतुर कप्तान हमेशा अपने खिलाड़ी से प्रदर्शन निकलवाता है। आप चाहे 2011 की बात करें, वहाँ पर उन्होंने गेंद और बल्ले दोनों से शानदार प्रदर्शन किया।
हम्म।
तो जाहिर बात, तमाम सारे वाक़ये, तमाम सारी यादें हैं, लेकिन कम से कम इस यादों को इस तरह से मत मिटाइए कि आप हाँ बिल्कुल कैद रखिए।
जी। इन यादों को सुनहरे पलों में ही रहने दीजिए और बेहतर रहे दोनों के संबंध, यही शुभकामनाएं हमारी हैं।
जी।
फिलहाल हमें और हमारे वरिष्ठ सहयोगी अमन जी को दीजिए इजाजत। देखते रहिए next9sports। अपने सुझाव हमें जरूर दें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। नमस्कार।